भीलवाड़ा के ग्रामीण इलाकों में चलने वाली शादी के बाद वर्जिनिटी टेस्ट की कुप्रथा कुकड़ी अभी भी विवाहितों का पीछा नहीं छोड़ रही है। एक नई दुल्हन जो वर्जिनिटी टेस्ट में फेल हो गई, वह शादी के पाँच माह बाद भी अपना घर नहीं बसा पाई। इस टेस्ट में फेल होने के बाद समाज की खाप पंचायत ने विवाहिता और उसके परिजनों पर 10 लाख का जुर्माना लगाया था, जो वो नहीं दे पा रहे हैं। ऐसे में उस विवाहिता को लगातार मानसिक रूप से प्रताड़ित किया जा रहा है। युवती के साथ शादी से पहले रेप हुआ था, जिसका मामला शहर के सुभाष नगर थाने में दर्ज है। पाँच माह पहले ही इस कुप्रथा और समाज की खाप पंचायत द्वारा लगाए जुर्माने को लेकर पीड़ित पक्ष की ओर से पुलिस को शिकायत की गई थी। अब बागोर पुलिस ने विवाहिता के पति व ससुर के खिलाफ प्रताड़ित करने और 10 लाख रुपए के लिए प्रताड़ित करने का मामला दर्ज किया है। मांडल सीईओ सुरेंद्र कुमार ने बताया कि भीलवाड़ा शहर में रहने वाली एक युवती का विवाह बागोर में 11 मई को हुआ था। शादी के बाद उनके समाज की कुकड़ी प्रथा के तहत उसका वर्जिनिटी टेस्ट किया गया था, जिसमें वह खरी नहीं उतर पाई। उससे पूछताछ में सामने आया था कि शादी से पहले उसके पड़ोस में रहने वाले एक युवक ने उसका रेप किया था, जिसका मामला सुभाष नगर थाने में दर्ज है। इसके बाद भी ससुराल पक्ष की ओर से समाज की पंचायत बिठाई गई और लड़की के पीहर पक्ष पर अनुष्ठान के नाम पर 10 लाख रुपए जुर्माना लगाया गया। इस मामले की शिकायत भी पीड़ित पक्ष ने पुलिस से की थी, जिसकी जांच भी पुलिस ने शुरू कर दी थी। विवाहिता का आरोप है कि पिछले पाँच माह से उसी जुर्माने के पैसे के लिए प्रताड़ित किया जा रहा है। इधर पुलिस की जांच में भी यह मामला सामने आने के बाद विवाहिता के पति व ससुर के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। विवाहिता के साथ हुई इस घटना की जांच मांडल के सीओ सुरेंद्र कुमार द्वारा की गई है। उन्होंने भादु माता मंदिर के पुजारी श्यामलाल वैष्णव, श्रवण सिंह समाज के पंच राजेश सासी, गीता सासी के बयान भी लिए हैं। बताया जा रहा है कि विवाहिता की शादी 11 मई को होने के बाद उसका वर्जिनिटी टेस्ट व उसके साथ पूर्व में हुए रेप की बात सामने आ गई थी। इसके बाद बागोर के भादु माता मंदिर में समाज की पंचायत भी बैठी थी, लेकिन इसी दौरान विवाहिता के परिजनों ने सुभाष नगर थाने में रेप का मामला दर्ज करवाया था। साथ ही पुलिस के सामने खाप पंचायत को लेकर शिकायत ली थी। इस दौरान पुलिस ने विवाहिता के ससुराल पक्ष व समाज के पंचों को आगाह भी किया था। इसके बाद भी इकतीस मई को फिर से पंचायत रखी गई और विवाहिता के पीहर पक्ष को 10 लाख रुपए जुर्माने के तौर पर देने का आदेश दिया गया।
में ग्यारह मई को मेरी शादी हुई। ग्यारह मई को शादी हुई तो शादी के दिन मतलब ग्यारह मई को शादी हुई, बारह तारीख को मुझे विदाई हुई। मैं अपने ससुराल गई। दो चार दिन उन्होंने अच्छे रखा। फिर हमारे समाज में जैसे शनिवार के दिन हमारे कुकड़ी, कुप्रथा, कुकड़ी रस्म होती है तो शनिवार के दिन है ना, मेरी सास ने मेरी मम्मी को फ़ोन किया है कभी आज आज हमने ये रस्म निभाएँगे और आप दो तीन जने जो भी लेडीज़ हो उसको भेज देना। मेरी बुआ, मेरी चाची और मेरी मामी तीनों वहाँ पर आए शनिवार के दिन। वहाँ पर आने के बाद में हमारे मतलब कि दिन के टाइम वो रस्म निभाई तो उस टाइम में खरी उतर नहीं पाई। तो शाम तक ये मैटर चला कि क्या हुआ क्या हुआ, तो मैं डर के मारे उस टाइम तो कुछ नहीं बोला। फिर शाम के टाइम मेरे साथ में मारपीट हुई, मेरे पति ने भी मारा, मेरी सास ने भी मारा मुझे, तो फिर बाद में मारपीट हुई। तो फिर मैंने बताया कि भाई मेरे साथ में ये घटना पहले हो चुकी है। पंचायती की कि भाई कुकड़ी प्रथा में कभी खरी उतर नहीं पाई तो इस समस्या का मतलब कि स, मुझे देना पड़ेगा सबूत के मतलब कि है ना मैं इस चीज़ में खरी नहीं उतर पाई तो दंड देना पड़ेगा। दंड देना पड़ेगा। तो दंड इतना तो मेरे मम्मी पापा बेचारे है नहीं जो।
कितना लगाया पंचों ने दंड?
पंचों के दंड की तो भी बात हुई नहीं, फिर भी कम से कम नहीं पाँच छः लाख से तो नीचे नहीं टूटता है दंड।
वस्तुतः ये बागौर थाना क्षेत्र का मसला है, लेकिन ये जो मीटिंग हुई थी पंचान की, वो भादु स्थान पे हुई थी। भादु गांव जो है वो मांडल थाना अंतर्गत आता है। परिवाद की जांच हमने मुंशी खां जी एस साहब को दी थी, जिनकी जांच रिपोर्ट पे संज्ञेय अपराध घटित होना पाया पाया गया। इस आधार पे हमने इसको प्रकरण दर्ज करने के लिए बागौर थाना में भिजवाया है। बागौर थाने में प्रकरण ये दर्ज हो चुका है पंचान के खिलाफ और उस पर आगे की कार्रवाई की जाएगी अनुसंधान।